किसान नेता व करणी सेना जिला संरक्षक ने जमीन पर मकान बनवाने को लेकर रंगदारी न देने पर महिला के साथ की मारपीट में महिला का टूटा हाथ। मारपीट में बता दें, किसान नेता ने कहा कि 40 आदमी बुलाकर यहां पर लाशें बिछा देंगे। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। पीड़ित ने जिलाधिकारी कार्यालय पहुंचकर लगाई न्याय की गुहार। मामला लालगंज कोतवाली क्षेत्र के अंतर्गत आदर्श नगर मोहल्ले के निकट अन्नू डेयरी के पास का है, जहां नीलम त्रिपाठी पत्नी चंद्र किशोर त्रिपाठी व सुनीता सचान ने एक प्लॉट खरीदा था और उसमें निर्माण कार्य करा रही थी। तभी रमेश बहादुर सिंह अपने गुर्गों के साथ महिला के प्लॉट पर पहुंचा और चल रहे निर्माण कार्य को रोकने के लिए कहा। जब महिला ने काम रोकने से इनकार किया तो तथाकथित दबंग किसान नेता मारपीट पर आमादा हो गए और उसने डंडे से महिला पर हमला बोल दिया, जिससे महिला का हाथ टूट गया। वहीं महिला ने बता दें आपको कि न्याय की गुहार लगाई है। वहीं आज किसान नेता युवा जिला संरक्षक करणी सेना रमेश बहादुर सिंह ने Raebareli एसपी आलोक प्रियदर्शी से मिलकर अपने ऊपर व अन्य लोगों के खिलाफ दर्ज हुए मुकदमे का विरोध करते हुए कहा कि मामले की जांच करा मेरे ऊपर लगे गंभीर आरोपों को खारिज किया जाए। वहीं सोशल मीडिया के बारे में वीडियो के बारे में बताया कि आवेश में आकर मैंने इतनी गलती ज़रूर की, जिसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ।
दादा, आज यहाँ पे भारी संख्या में आप लोग आए हैं, क्या कारण है?
मेरा नाम रमेश बहादुर सिंह है, किसान नेता के नाम से जाना जाता हूँ। अक्सर भ्रष्टाचार के मुद्दों पर कार्य करता हूँ। लालगंज में दो भ्रष्टाचारी कंपाउंडर, उन्होंने एक रास्ते को कब्जा करने की नीयत से उस पर रिटायर्ड फौजियों को परेशान किया और रास्ता बंद कर दिया, जिसकी शिकायत कमिश्नर मैडम से भी की गई। उन्होंने अपने आप रास्ते पर बना निर्माण गिरा करके झूठा मुकदमा राजू गुप्ता पर लिखा दिया, उसके परिवार पर लिखा दिया। उसके बाद हम यहाँ से जब उस दिन अतिरिक्त मजिस्ट्रेट जांच करने गए थे तो हम फौजियों के साथ वहाँ मौजूद थे, तो इन लोगों ने हमसे मारपीट की और मुझे ज्ञात हुआ जब मैं अपनी कंप्लेंट लेकर के वहाँ गया थाने और ये लोग भी गए, तो कोतवाल साहब ने कहा कि देखिए हम कोई मुकदमा नहीं किया, आप लोग झूठा लेकर गए, हम चले आए। तब पता लगा कि कल इन्होंने कप्तान साहब के यहाँ से हमारे खिलाफ गंभीर धाराओं में FIR दर्ज करा दी है, 307 तो क्या क्या। तो जो वास्तविकता थी वो हम आज यहाँ कहने आए थे। कप्तान साहब ने सुना है, मुझे पूर्ण विश्वास है कि वहाँ समाज को न्याय मिले।
एक दादा, एक वीडियो वायरल हुआ था आपका, जिसमें प्लॉट पे के कब्जे को लेकर के सोशल मीडिया पे है कि 40 लड़के बुलाएंगे और लाशें बिछा देंगे, क्या इसमें सच्चाई है?
हाँ जी, हाँ जी। जब ये लोग मुझको मारे, गिरा करके मारे और उसके बाद मैं खड़ा हुआ तो मैं क्रोध में खड़ा, यही महिलाएं दौड़ करके मुझको बचाई और जब इन्होंने कहा कि वीडियो बनाओ इन लोगों का तो ये भाग गए। और उसके बाद जब मैं क्रोध में था तो थोड़ी गलती से बात निकल गई है। ये हम कोई पेशे अपराधी नहीं है और आप जानते हैं कि क्रोध में इतना बोल करके अगर हमारे वो भाग गए तो मेरी प्राण रक्षा हुई।
सर, आज कुछ लोग करणी सेना से और जो तथाकथित नेता बताया जा रहा था, वीडियो जिनका वायरल हुआ था, आपसे मिलने आए थे और यहाँ पे शक्ति प्रदर्शन भी हो रहा था, क्या निकल कर बात सामने आई?
आज हम लोग कुछ पदाधिकारी मुझसे मिलने आए थे। उनका कहना यह था कि कल जो मुकदमा लालगंज में लिखाया गया है उसमें उनके सदस्यों में से कुछ लोगों के नाम हैं, उनके विषय में अपनी वो अपील करने आए थे और मेरे द्वारा उनको आश्वस्त किया गया कि तुरंत तुरंत ही उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे और जो भी उसमें लीगल प्रावधान है उसके आधार पर।